Hello friends, welcome to all to the new lecture of Indian geography. Geography का जो है आज हम नया लेक्चर डिस्कस करेंगे जो कि है क्लाउड्स। previous year papers में एक बार ये पूछा जा चुका है, इसलिए मैं इस टॉपिक को जो है यहाँ पे कवर करवाऊंगा। ठीक है, तो क्लाउड्स होते क्या हैं? क्लाउड्स होते हैं, वाटर होता है हमारे जो एटमॉस्फेयर में, उसको हम क्लाउड्स बोल देते हैं। ठीक है, एटमॉस्फेयर में जो पानी होता है जब वो कंडेंस होता है, ठीक है, छोटे छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स जो हैं जब एरोसोल के साथ चिपक जाते हैं। एरोसोल क्या होता है? एरोसोल जो आपका डस्ट होते हैं या स्मोक होती है एटमॉस्फेयर के अंदर, उसके साथ चिपक जाते हैं जब आपके वाटर ड्रॉपलेट्स, तो वो जो है एक छोटा जो है एक रेन बेयरिंग जो है ड्रॉपलेट बन जाता है वहाँ पे। जब वो हल्का होता है तब वो क्लाउड्स की फॉर्म में रहता है, और जब वो भारी हो जाता है और सरफेस टेंशन की वजह से जो है वो नीचे गिर जाता है, यानी कि बारिश की फॉर्म में वो नीचे गिर जाता है। तो ये क्लाउड्स होते हैं। क्लाउड्स की अगर हम बात करें तो it is called tiny ice, crystal of ice, और या फिर वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं ये। अब देखो क्लाउड्स के बारे में क्वेश्चन डेफिनेशन से नहीं आता, क्वेश्चन आता है टाइप से कि किस तरीके का क्लाउड जो है क्या करता है। तो अकॉर्डिंग टू द हाइट, उसकी हाइट के अकॉर्डिंग या फिर वो कि, उसका फैलाव कितना है, फैला हुआ कितना है, उसके एक्सपेंस के अकॉर्डिंग उसकी डेंसिटी कितनी है, कितना वो डेंस है, उसकी ट्रांसपेरेंसी कितना वो ट्रांसपेरेंट है, या फिर उसकी ओपेकनेस के आधार पे जो है चार टाइप में ये डिवाइड होते हैं। बहुत छोटा सा टॉपिक है, आ, हो सकता है अगर यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको आना चाहिए। ठीक है, सो चार टाइप के होते हैं on the basis of height, expanse, density, transparency and opaqueness. Okay, कौन कौन से चार टाइप के? ये मेन चार टाइप के हैं। ठीक है, ये मेन चार टाइप के होते हैं, लेकिन आगे आप देखेंगे इनको कंबाइन करके भी जो है क्लाउड्स बनते हैं, राइट। इनको आपस में कंबाइन करके भी अलग अलग क्लाउड्स बनते हैं, लेकिन ये मेन टाइप के होते हैं। सबसे ऊपर होते हैं सीरस क्लाउड्स, फिर आते हैं क्यूमुलस क्लाउड्स, फिर आते हैं स्ट्रेटस एंड लास्ट में निम्बस क्लाउड्स। तो इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि सीरस क्लाउड्स क्या होते हैं। सीरस क्लाउड्स देखिए, ये हाई एल्टीट्यूड वाले एरियाज में होते हैं, जैसे कि आपका हिमालयास है, हाईली एरियाज हैं, उससे भी ऊपर, हिमालय से भी जो है ऊपर आपको ये देखने को मिलते हैं। इनकी हाइट 8000 से 12000 मीटर तक की होती है। तो सबसे हाइट पे अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन से क्लाउड्स होते हैं, तो आपने वहाँ पे आंसर देना है that is cirrus clouds, right. इनकी अपीयरेंस कैसी होती है, यानी कि देखने में कैसे होते हैं, ये फेदरी लाइक स्ट्रक्चर होता है इनका। फेदरी लाइक मीन्स ऐसे ऐसे करके कुछ होंगे, ठीक है, थिन होंगे और इस तरह का कुछ जो है आपका फेदरी स्ट्रक्चर होगा। ये मैं आपके लिए जो है होमवर्क देता हूँ कि आपने जो है नेट पे जाना है और हर एक टाइप का जो क्लाउड है उसको देखना है, मतलब उसकी फ़ोटो देखनी है आप लोगों ने, राइट। उसकी फ़ोटो आपने देखनी है, इंटरनेट पे जाइए, सिरस क्लाउड्स क्या कैसे दिखते हैं वो आप वहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो इनकी फेदरी लाइक एक अपीयरेंस होती है, थिन होते हैं और डिटैच्ड होते हैं, दूर दूर होते हैं, ठीक है। और थिन काफ़ी होते हैं ये, मतलब ज़्यादा डेंस नहीं होते जो क्लाउड्स रहते हैं, ठीक है। फेदरी अपीयरेंस रहता है और always it is in white colour, white colour की फॉर्म में आपको देखने को मिलते हैं। बस इसमें आपको कीवर्ड याद रखना है कि फेदरी अपीयरेंस इसका होता है, सबसे हाइट पे ये क्लाउड्स होते हैं, सिरस क्लाउड्स, राइट। सेकेंड जो आते हैं क्यूमुलस क्लाउड्स। क्यूमुलस क्लाउड्स की बात करें तो ये कॉटन वूल की तरह आपको देखने को मिलेंगे, कुछ इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। इस तरह का जो है इनका स्ट्रक्चर रहता है। हाइट जो है सीरस क्लाउड से नीचे होती है, यानी कि 4000 से 7000 मीटर की ऊंचाई पे जो है आपको देखने को मिलते हैं। अब ये जो है ये आपको पैचेस में देखने को मिलते हैं, यानी कि दूर दूर होंगे, पास पास नहीं होंगे, ठीक है, दूर दूर होंगे। जैसे एक यहाँ पे आप कॉटन वूल देखते हो ना, आपने देखा होगा कॉटन कैसा होता है, कॉटन वूल, तो वो जैसे गुच्छा बन जाता है अलग अलग, वैसे ही जो है ये क्लाउड्स फॉर्म्स होते हैं, लेकिन दूर दूर होते हैं, पास में नहीं होंगे। यहाँ पे बन गया तो कुछ यहाँ पे बन जाएगा, एक दूर दूर बन जाते हैं क्लाउड्स। तो ये पैचेस में होते हैं और स्कैटर्ड होते हैं एंड इनका बेस जो है फ्लैट बेस होता है। यहाँ पे मैंने इसको भी ऐसे ऐसे कर दिया, लेकिन यहाँ पे ये कैसा होगा, ये नीचे से ऐसे आप मान लो फ्लैट होगा, फिर ऊपर से ऐसे ऐसे करके, ठीक है। इस तरह का जो है इसका बेस होता है, फ्लैट बेस रहता है। और ये मिडल क्लाउड्स भी हम इसको बोलते हैं। कॉटन वूल की तरह ये दिखता है, पैचेस में रहते हैं, स्कैटर रहते हैं दूर दूर। ये क्यूमुलस होते हैं। थर्ड नंबर पे आता है स्ट्रेटस क्लाउड्स, यानी कि ये आएंगे क्यूमुलस के नीचे, अर्थ के सरफेस से रिलेट कर रहे हैं हम, ठीक है। अर्थ का सरफेस है, उससे ऊपर जो है सबसे सीरस क्लाउड्स होते हैं, उससे नीचे निम्बस, सॉरी उससे नीचे क्यूमुलस क्लाउड्स होंगे, फिर आपके स्ट्रेटस एंड निम्बस आएंगे। स्ट्रेटस क्लाउड्स की बात करें तो ये लेयर्ड बाय लेयर्ड होते हैं, लेयर में डिवाइड होते हैं, ठीक है। It cover the large portion of the sky. आप स्काई में ज़्यादा क्लाउड्स अगर आप देखेंगे पास पास लेयर की फॉर्म में, तो वो कै, कैसे क्लाउड्स होते हैं, वो स्ट्रेटस क्लाउड्स होते हैं। तो ये मैंने आपको होमवर्क दिया है, आप खुद जो है इसकी इमेजेस देखिए, गूगल पे जाइए, ठीक है, आपको सभी इमेजेस वहाँ पे मिल जाएंगे, राइट। अब स्ट्रेटस के बाद आता है निम्बस। सबसे लोएस्ट सरफेस, अर्थ सरफेस के सबसे नीचे जो रहते हैं वो होते हैं निम्बस क्लाउड्स। अब ये ब्लैक एंड डार्क ग्रे होते हैं, ठीक है, ब्लैक कलर के हो सकते हैं या फिर डार्क ग्रे हो सकते हैं। अब अगर ब्लैक एंड डार्क ग्रे होंगे तो ये हम बोल सकते हैं कि ये रेन बेयरिंग जो है हम क्लाउड बोल सकते हैं इनको, बारिश जो करवाते हैं निम्बस क्लाउड्स ये करवाते हैं।
तो अर्थ के सरफेस के सबसे नियर होते हैं, एक्सट्रीमली डेंस होते हैं, ठीक है, ओपेक होते हैं, सनरेज की जो सन की रेज हैं उसको ब्लॉक करते हैं ये, राइट, एंड शेपलेस होते हैं, इनकी कोई जो है शेप नहीं होती, किसी भी तरह की शेप जो है इसकी हो सकती है निम्बस क्लाउड्स की। और अच्छा कंटेंट जो है आपको मॉइस्चर का देखने को मिलेगा और रेन बेयरिंग क्लाउड्स जो हैं इनको हम बोलते हैं, ठीक है, निम्बस क्लाउड्स को। अब ये जो हो गए चार टाइप के मेन आपके जो क्लाउड्स होते हैं। अब ये जब निम्बस प्लस स्ट्रेटस मिलेगा तो निम्बोस्ट्रेटस बन जाएगा। ये आपस में क्लाउड्स मिलके जो है एक नया पैटर्न बनाते हैं, ठीक है। तो हो सकता है उस तरह का भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो ये मेन चार प्रकार के आपको याद रखने कि कौन सा बारिश करवाता है, कौन सा नहीं करवाता है। अब कॉम्बिनेशन ऑफ क्लाउड्स की बात करें, जैसे कि सबसे हाइट पे कौन से जो है क्लाउड्स बनेंगे, तो हमने देखा था सीरस बनते हैं। अब सीरस के साथ जब स्ट्रेटस मिल जाएगा तो सीरोस्ट्रेटस हो जाएगा, सीरो के साथ क्यूमुलस मिल जाएगा तो सीरो क्यूमुलस हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखो, ये दो, ये तीन टाइप आपको याद रखने की सबसे हाइट पे रहते हैं, सीरस रहते हैं, सीरो स्ट्रेटस, सीरो क्यूमुलस। आप ऐसे याद रख सकते हो, सीरो प्रीफिक्स जिसमें लग गया ना सीरस, सीरो, ठीक है, ये होते हैं हाइट वाले, सबसे हाई होंगे ये वाले क्लाउड्स, जिसका आगे जो है सीरो लगा हुआ है या सीरस लगा, ठीक है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। बीच में जो मिडल लेवल पे रहते हैं क्लाउड्स उनको अल्टोस्ट्रेटस, अल्टोक्यूमुलस बोलते हैं। अब आप ऐसे याद रख सकते हो, प्रीवर्ड प्रीफिक्स लगेगा वो अल्टो लगेगा। अब हम ऐसे भी याद रख सकते हैं कि मिडिल क्लास वाले फैमिली वाले लोग क्या है, अल्टो कार लेते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे भी याद ट्रिक बना के याद रख सकते हो। तो अल्टो क्लाउड्स के साथ जब स्ट्रेटस जुड़ जाता है अल्टो स्ट्रेटस हो जाएगा, अल्टो के साथ क्यूमुलस जुड़ गया तो अल्टो क्यूमुलस हो गया। तो ये दो क्लाउड जो होते हैं ये मिडल लेवल पे होते हैं, और सबसे नीचे लेवल पे जो होंगे वो होंगे स्ट्रेटोक्यूमुलस। स्ट्रेटो हमने देखा था क्यूमुलस से नीचे होता है, तो प्रीफिक्स में अगर स्ट्रेटो आ जाता है या निम्बस आ जाता है, जैसे कि यहाँ पे निम्बो है, तो ये लो क्लाउड्स होते हैं, स्ट्रेटोक्यूमुलस, निम्बोस्ट्रेटस। तो ये रेन बेयरिंग क्लाउड्स होते हैं। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर आपको ऑप्शन में ये दिख जा, दिख जाता है स्ट्रेटो निम्बस, निम्बोस्ट्रेटस, तो वहाँ पे आपने आंसर दे देना कि ये बारिश करवाते हैं। यही क्लाउड्स बारिश नहीं करवाएंगे, अभी हम देखेंगे। जब देखो इनका वर्टिकल जो है डेवलपमेंट हो जाता है, एक्सटेंसिव, एक्सटेंसिव वर्टिकल डेवलपमेंट हो जाता है। मींस बोलने का मतलब ये है कि जैसे कि यहाँ पे क्यूमुलस है, क्यूमुल, क्यूमुलो निम्बस है, तो क्यूमुलो निम्बस जो अगर क्लाउड अगर हम बात करें तो क्यूमुलस क्लाउड जब निम्बस क्लाउड के साथ मिलेगा तो क्यूमुलो निम्बस बन जाएगा, है ना। अब जब ये साथ साथ में ऐसे वर्टिकली साथ साथ जुड़ते जाएंगे ना, तो ये और ज़्यादा बारिश करवाएंगे, क्योंकि ये हैवी हो जाएंगे, इसके अंदर जो है ड्रॉपलेट्स का कंटेंट ज़्यादा हो जाएगा, और जब ये सरफेस टेंशन जब इनका इंक्रीज होगा तो सरफेस टेंशन की वजह से और उनका जब वेट इंक्रीज हो जाता है तब ये होल्ड नहीं कर पाता, ठीक है, उन वाटर ड्रॉपलेट्स को, तो ये गिरेंगे नीचे बारिश की फॉर्म में। तो याद रखना है आपको कि बारिश कौन कौन करवाते हैं? स्ट्रेटोक्यूमुलस निम्बोस्ट्रेटस, क्यूमुलस और क्यूमुलोनिम्बस, ठीक है, राइट। सो ये आपने याद रखना कि बारिश कौन से जो है बादल ज़्यादातर करवाते हैं। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन दिखे वहाँ पे ऑप्शन में आपने टिक करके आना, ठीक है। अब ये जो है हमारा टॉपिक ख़त्म होता है। इसके बाद जो है मेरा जब एग्ज़ाम जो है कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मैं आप लोगों को एमसीक्यू प्रैक्टिस भी करवाऊंगा और उसमें देखेंगे हम किस तरह के क्वेश्चन जो है previous year papers में पूछे जाते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर जो रहेगा हमारा पॉलिटी का रहेगा। पॉलिटी का भी एक दो टॉपिक बचा है, बाकी सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, रिवाइज करते रहिए, ठीक है। मैं अपने अकॉर्डिंग वीडियोस डालता रहूँगा बीच बीच में, सो आप रिवीजन ज़रूर करते रहिएगा। रिवीजन ही है जो आपको जो है सक्सेस दिलाएगा। और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगा लीजिए या फिर एग्जाम वेदा में जाके जो है आप उनकी वेबसाइट पे जाके वहाँ पे क्वेश्चन अटैम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye guys.